गाइज, Indian Navy की तरफ से सिविलियन पोस्ट के लिए जो notification आउट हुआ है, उस notification को लेके स्टूडेंट के बहुत सारे डाउट है कि इतनी जल्दी हम अपनी पढ़ाई को पूरा कैसे करें, कैसे स्टडी को स्टैंड करें, किस फ्लो में हम पढ़े, कौन सी बुक हमें पढ़नी चाहिए। इस वीडियो में मैं सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि प्रैक्टिस टेस्ट आपको कहां से लेने हैं, कैसे लेने हैं, सारी चीज़ें आपको मैं समझाऊंगा। और बुक आपको कहां पर मिलेगी, कहां से बुक खरीदनी है, कौन सी बुक आपको खरीदनी है। और इसमें तो मैंने सभी बुक का नाम बताया, लेकिन इसमें मैं आपको बताऊंगा प्रीफरेंस आपको किस चीज़ को देना है, कैसे आप जल्दी अपनी ये सभी बुक कवर कर सकते हो। क्योंकि अगर आप ऑनलाइन कोचिंग लेते हो या ऑनलाइन कोई बैच लेते हो, ऑनलाइन बैच आपका सस्ता पड़ता है, मतलब कि आप लगा लो 599 या फिर 799 ऐसे रहता है। देखो मैं तो नहीं पढ़ाता क्योंकि टाइम नहीं है भाई इतना पढ़ाने का, ठीक है, इतने का वो बैच मिलता है, ठीक है। लेकिन फोकस आपका 20% फोकस रहता है पढ़ाई पर, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी बुक से करोगे उसमें क्या है ना, आपका 60% फोकस रहता है पढ़ाई पर, क्योंकि आप बुक पर फोकस करोगे और बुक से हम स्टार्टिंग से पढ़ते आए हैं, क्योंकि ऑनलाइन की जनरेशन अब भी आई है, इतना जल्दी हम उसको कवर नहीं कर सकते और ना ही कभी कवर होगी। ऑनलाइन स्टडी नथिंग है, तो सिर्फ 20% में आप इस एग्जाम को कवर नहीं कर सकते। अब ऑनलाइन जो स्टडी कराते हैं, जो टीचर होते हैं जो ऑनलाइन स्टडी कराते हैं, वो कहाँ से पढ़ाते हैं भाई? उनको सपने थोड़ा आते हैं कि जनरल अवेयरनेस जो है, रात को ये दुर्घटना घटेगी, तुम सुबह अपने क्वेश्चन बना दो, ऐसा नहीं होता ना। न्यूज में सारी चीजें आती है, न्यूज पेपर आता है बाकायदा, उनकी बुक बनती है बाकायदा, और उन, उन्हीं सभी बुक से ये लोग पढ़ाते हैं। और मैं उन्हीं सभी बुक का नाम बताऊंगा और कहाँ से आपको खरीदनी चाहिए, जो फेमस बुक है और जिनके चांसेस, अगर आप ये बुक कवर कर लोगे 90% चांसेस है कि आप एग्जाम को क्रैक कर जाओगे। और मैं ऑलमोस्ट आज से नहीं, मैं भी पढ़ रहा हूं और करीबन जब से यूट्यूब चैनल है बुक को मैं रेफर करता आ रहा हूं। ये, ये कोई मेरा पेड प्रमोशन नहीं है, ये मेरे एक्सपीरियंस के बिहाफ पे है जो मैं बुक पढ़ता आ रहा हूँ, इवन स्टूडेंट को गाइड भी कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारे बहुत सारे टॉपिक है, प्रैक्टिस टेस्ट को लेके है, बहुत सारे टॉपिक है, धीमे धीमे सभी चीजें क्लियर करेंगे। पहला है how to complete your study, अपनी पढ़ाई विद इन 2 या 3 मंथ्स, 2 एंड 3 मंथ्स कैसे कंप्लीट करें, ठीक है। और what should be its pattern, इसका पढ़ने का पैटर्न क्या होना चाहिए अगर आप पढ़ाई भी कर रहे हो, अगर आप वर्किंग है। देखो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट है गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं, कहीं ना कहीं वो पार्ट टाइम जॉब भी देख लेते हैं और कहीं ना कहीं फुल टाइम भी जॉब करते हैं, सोचते हैं चलो बाहर रह रहे हैं 2-3 घंटा पढ़ लेंगे, जॉब भी कर लेंगे, घर वालों पे बोझ नहीं बनते हैं, अच्छी बात है, लेकिन पढ़ाई भी करना जरूरी है, ठीक है। Syllabus तो आपको पता है, Syllabus की वीडियो आपने नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Job Profile की वीडियो नहीं देखी उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
एडमिट कार्ड किस परसेंटेज के बिहाफ पे आएंगे उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन ये सभी तो आप जानते हो, 100 क्वेश्चन का एग्जाम होगा, 100 नंबर का एग्जाम होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, नेगेटिव मार्किंग इस एग्जाम में नहीं है। ये क्लियर हुआ। अब यहाँ पे चार पार्ट में एग्जाम को डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट है जनरल इंटेलिजेंस, दूसरा पार्ट है जनरल अवेयरनेस, तीसरा पार्ट है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, फोर्थ पार्ट है इंग्लिश लैंग्वेज का। ठीक है, ये सभी में 25, 25 एंड 25 क्वेश्चन आने हैं। 25 क्वेश्चन 100 नंबर का। अब यार थोड़ा मोटा मोटा दिमाग लगाओ आप, आप अगर पढ़ाई कर रहे हो तो आपको पैटर्न पता होगा कि आपको पढ़ना कैसे है, इस पैटर्न पे आपको फॉलो करना है। ठीक है, अगर आपको नहीं पता किस पैटर्न पे आपको अपनी स्टडी कंप्लीट करनी तो डेफिनेटली वीडियो को पूरा देख लो। बुक कहां से मिलेगी, कब मिलेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, सारी चीजें आपको समझाऊंगा। ठीक है, ये चीजें देखो, general intelligence, general intelligence mind का गेम है भाई, और कहीं ना कहीं मैथ को रिलेट करता है। माइंड का गेम है, मैथ को रिलेट करता है। फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन आने हैं, फार्मूले सेट करने हैं और दिमाग घुमाना है, आंसर यूं चुटकियों में आपका आ जाएगा। और ध्यान रहे, जनरल इंटेलिजेंट मीन्स क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना डाउटफुल रहते हैं, रीजनिंग वगैरह होती है, बस रीजनिंग होती है, नॉन वर्बल और वर्बल रीजनिंग होती है। ऑनलाइन एग्जाम में अगर 25 क्वेश्चन जो है रीजनिंग के आने हैं, जनरल इंटेलिजेंट के आने हैं, तो करीबन 17 से 18 क्वेश्चन जो है non verbal, non verbal reasoning के आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये डायग्रामेटिक रीजनिंग होती है और डायग्राम के ज्यादा क्वेश्चन आते हैं सीबीटी एग्जाम में। ये चीजें क्लियर हुई तो आप जो है नॉन वर्बल रीजनिंग पर फोकस ज्यादा देना है। वैसे तो सभी रीजनिंग पर फोकस देना है, क्योंकि इसमें से अगर 17-18 क्वेश्चन कर लोगे 25 में से, इनफ है, बहुत अच्छा स्कोर है, बेकार स्कोर नहीं है। बाकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तुक्के मार देना तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, सब में बी बी सेलेक्ट कर देना तो कोई लफड़ा नहीं है भाई। ठीक है, ये देखो जनरल इंटेलिजेंट का एक ही टीचर है भारत में, पीयूष वर्सने। पीयूष वर्सने क्या है, थोड़ा सा एडवांस पढ़ाता है, बट अगर आपने उसकी जनरल इंटेलिजेंस पढ़ ली तो आपको जो है बेसिक भी क्लियर हो जाएगा, लेकिन ये थोड़ा एडवांस पढ़ाता है। इसलिए अगर आप ट्वेल्थ बेस, देखो मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे ग्रुप सी वैकेंसीज की, जितनी भी ग्रुप सी की वैकेंसीज है, Chargeman की बात नहीं कर रहा हूं, Scientific Assistant की बात नहीं कर रहा हूं, ग्रुप सी की Cook की है, MTS की है, Fireman की है, बहुत सारी ग्रुप सी की बहुत सारी ग्रुप सी की वैकेंसीज है, उनके बारे में ही मैं बात कर रहा हूं। बाकी ग्रुप बी की जो है अलग से वीडियो आएगी, क्योंकि ग्रुप बी का syllabus अभी बुक के अकॉर्डिंग कवर नहीं हुआ है, ये सभी टॉपिक के अकॉर्डिंग मैंने कवर किया हुआ है। ठीक है, टाइम जब ही इतना लगा है, क्योंकि आपने देखा होगा डिफरेंट डिफरेंट syllabus और डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक यहाँ पे और डिटेल्स में दी हुई है, सभी को कवर करता है ये सभी बुक्स, ठीक है। ये जो मैंने इस तरफ रखी है लाइन के इस तरफ, ये ट्वेल्थ बेस स्टूडेंट के लिए है, और ये मैंने जो इधर रखी है वो टेंथ बेस स्टूडेंट के लिए है। यानी ग्रुप सी की दो पैटर्न में वैकेंसी चाहिए, ट्वेल्थ पैटर्न में और टेंथ पैटर्न में। जो भी ट्वेल्थ की भर्ती है और जो टेंथ की भर्ती है, ठीक है, वो ये पढ़ लेगा, ठीक है। देखो पीयूष वर्षने के आपको बुक लेनी है, बुक कहाँ मिलेगी, कब मिलेगी, देखो बुक सही नौ बजे नाइन पी एम पे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे लिंक मिल जाएगा और व्हाट्सएप ग्रुप पर लिंक मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके आप ज्वाइन करना और अपडेट रहना। ये बुक जो है आप अपनी सहूलियत के अनुसार खरीद सकते हो, यानी खुद भी सर्च मार के आप खरीद सकते हो। लेकिन जो मैंने यहाँ पे रिसर्च किया, ये सभी जो बुक मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूंगा ये सभी अपडेटेड बुक है। लिंक से अलग मत जाना, क्योंकि सभी 2024 की अपडेटेड लेटेस्ट सभी टॉपिक को कवर करती हुई सभी बुक है। क्योंकि एक एक पैटर्न में बहुत सारी बुक आती है, अगर आपने दूसरी बुक खरीद ली तो कहीं ना कहीं लॉस तो आपका नहीं होने वाला, क्योंकि बेसिक फार्मूले कवर है तो कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं चीजें थोड़ी आपकी लाइफ में स्ट्रगलिंग हो जाएगी, तो इसलिए इजी करना है तो आप जो है नाइन पी एम टेलीग्राम चैनल वगैरह सब जगह अपडेट रहो, तो बुक जैसे आएगी लिंक वहां से आप जो है आप जो है सेलेक्ट करके खरीद लें, ठीक है। और वहीं हम बात करें टेंथ पास वालों के लिए जनरल इंटेलिजेंस की, तो आप आर एस अग्रवाल की बुक खरीद सकते हो। अभी मैं बुक के बारे में बताऊंगा, फिर मैं दोबारा आपको बताऊंगा बुक को कैसे कवर करे, कैसे अपनी पढ़ाई पूरा करे। और वीडियो को पूरा देख लेना और छोड़ना नहीं। बेशक मेरा बेनिफिट है पूरा देखने में, लेकिन आपका हंड्रेड परसेंट प्लस बेनिफिट है वीडियो को पूरा देखने में, ठीक है। क्लियर हुई। General awareness, general awareness Nikhil Gupta की बुक है यार। जनरल अवेयरनेस ये दोनों ही टेंथ और ट्वेल्थ के लिए निखिल गुप्ता बेस्ट है और निखिल गुप्ता की बुक आपको खरीदनी है, ठीक है। अब क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का है R S Agarwal Disha expert, same book है R S Agarwal Disha expert. English में थोड़ा चेंज है, अरिहंत और एस सी गुप्ता की बुक आप ले लो। और सबसे बेस्ट बुक बताओ वार्न एंड मार्टिन की बुक्स आप ले लो। ट्वेल्थ बेस अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, टेंथ बेस कर रहे हो तो नीतू सिंह मैम की आप बुक खरीद सकते हो। ये तो मैंने बुक बता दी आपको, ये बुक आपको खरीदनी है, लेकिन पढ़ाई किस स्तर पर करे, कैसे करे, क्या प्लानिंग आपकी होनी चाहिए, वो एक बार आप सुन लो। देखो जनरल इंटेलिजेंस, देखो जिसका मैथ क्लियर है ना, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जिसका मैथ क्लियर है, तो जनरल इंटेलिजेंस कहीं ना कहीं सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट उसका क्लियर होता है भाई। और जनरल इंटेलिजेंस और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जितना आपसे मेहनत होगी, जितनी आपसे प्रैक्टिस होगी उतनी प्रैक्टिस करो भाई। एसएससी MTS, एसएससी जीडी के मॉक टेस्ट जहां से मिले लगा दो, भर भर के लगा दो। बहुत सारी ऑनलाइन एप्लीकेशन है, नाम नहीं लूंगा क्योंकि ऑनलाइन एप्लीकेशन वाले कॉपीराइट्स भेज देते हैं भाई। बहुत सारी ऑनलाइन एप्लीकेशन है, क्योंकि पेड प्रमोशन मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, ये खुद का मेरा एक्सपीरियंस है, ठीक है। उन एप्लीकेशन पे जाओ, रिसर्च करो, ठीक है। अभी जैसे कि टेक्स्ट बुक है, ठीक है, उसमें जाओ आप, उसमें एसएससी MTS, एसएससी जीडी के जितने भी मॉक टेस्ट आपसे लगे भाई, बाई गॉड कसम से अगर डेली का आप 10-10 मॉक टेस्ट लगाओगे ना इस भर्ती में, मेरी गारंटी आपसे ये है कि अगर 50 नंबर के ये दोनों एग्जाम है तो 45 नंबर आपसे कहीं नहीं गए, कसम से भाई, 45 नंबर आपके कहीं नहीं गए 50 नंबर में से। अगर 45 यहां से आपके नंबर आ गए, क्योंकि यही दो सब्जेक्ट है जो स्कोर को बूस्ट करता है और इन्हीं के बेस पे सिलेक्शन होता है। बाकी जो है याद करने वाला और ये मैथ जितना निकालो ये उतना निकालो भाई, प्रैक्टिस टेस्ट एसएससी MTS और एसएससी जीडी के भर भर के लगा दो जितने हो सकता है। लेकिन ऐसे नहीं लगाना कि मुंह उठा के कुछ भी कर दिया। टाइम नोट करना है प्रॉपर टाइम, ऐसे टाइम लगाना है, टाइमर भर टाइम लगाना है और टाइमर उसमें सेट करना है कि मैं 25 मिनट में 25 क्वेश्चन करूंगा, ऐसे तुरंत तुरंत फास्ट। अपने अंदर की एक्यूरेसी देखनी है और क्वेश्चन की एक्यूरेसी देखनी है, क्या क्वेश्चन डिमांड करता है और मैं क्या कर रहा हूं, ये सारी चीजें नोट करना है, फोकस करना है। जब भी आप ये चीज कर लोगे और जब भी आप 50 में से 45 नंबर ला पाओगे, ठीक है। अब आते हैं हम इंग्लिश वाले पे, डायरेक्ट इंग्लिश वाले पे, ठीक है। इंग्लिश वाला क्या है, इंग्लिश जो है लिमिटेड syllabus है भाई। आपको पता है आपकी सेंटेंस का जो भी मीन्स की आपके वर्ब है, एडजेक्टिव है, एक्टिव पैसिव है, और मीन्स आपके बहुत सारी चीज़ें हैं और आपको सारी चीज़ें का ये एक्टिव पैसिव है, एक्टिव पैसिव है, बहुत सारी चीज़ें। अगर ये सभी फार्मूले इवन इनके according sequence and series wise सभी सेट किया जाता है तो इजीली ये भी निकल जाएगा। ये लिमिटेड syllabus है आपका, कोई हार्ड syllabus नहीं है, लिमिटेड है, लेकिन आप बुक पढ़ के इस syllabus को कवर कर सकते हो, ठीक है। और इसमें से आप 25 नंबर में आप 15 भी ले आओ तो कोई घबराने वाला नहीं, 45 प्लस के 15, ठीक है, इतने नंबर हो गए, ये कितने होंगे, 60 मार्क्स हो गए भाई, 60 मार्क्स। और कहीं ना कहीं S T S C O B C वालों का सिलेक्शन तो 60 पे ही फाइनल है। और जनरल अवेयरनेस का क्या सीन है, ये पढ़ने वाला याद करने वाला सीन है। ऐसा होता है मेरे भाई कि आप कल की न्यूज पढ़ लो या फिर 15 दिन पहले की न्यूज पढ़ लो, हो सकता है सभी न्यूज वही क्वेश्चन पेपर में आ जाए। यही होता है यार, आप कितना भी पढ़ लो, इसका लिमिटेड syllabus तो नहीं है, लेकिन जो मैंने निखिल गुप्ता की बुक बताई है वो एक मतलब लिमिटेड चीज़ें हैं और उसमें से करीबन करीबन 50 टू 60% क्वेश्चन डेफिनेटली आपके मिल जाएंगे और मिलते आ रहे हैं निखिल गुप्ता की बुक से। पहले भी एसएससी जीडी में मैंने रेफर किया था, एसएससी MTS में भी रेफर किया था, बैंक की बहुत सारे एग्जाम है उसमें भी मैंने रेफर किया था। तो आते हैं क्वेश्चन, तो ये पढ़ लोगे तो पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, बाकी तुक्का नहीं है। सपोज करो 70 मार्क्स का आपने कर लिया, 70 मार्क्स, और 30 में आपने तुक्के लगा दिए और इसमें से आपके जो है 20 जो है गलत हो गए, 20 क्वेश्चन गलत हो गए। ये सोचो आप 20, चलो 30 ही क्वेश्चन गलत हो गए जिसमें तुक्का लगाया, ठीक है, 30 ही क्वेश्चन गलत हो गए तो कितने नंबर कटेंगे आपको पता है, 30, ठीक है, ये नंबर कटे आपके तो 30 नंबर, कितने नंबर कटेंगे आपको पता है। सो गाइस यहाँ पे 4 क्वेश्चन गलत करने पर एक नंबर कटता है, ठीक है। यहाँ पे आपके करीबन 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 यहाँ पे नंबर कटेंगे आपके 8 नंबर के आसपास नंबर कटेंगे आपके, हालांकि 8 से कम कटेंगे, आप लगा लो 7.5 नंबर आपके यहाँ पे कटेंगे। अगर 70 में थे 7.5 नंबर भी आपके गए तो भाई फिर भी इनफ है, सिलेक्शन होने के लिए बहुत है, नेगेटिव मार्किंग है, तो इसमें स्टूडेंट जो हल्का फुल्का पढ़ लेगा तो पास हो जाएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको कोई डाउट लगता है किसी भी चीज़ का तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हो, मैं डेफिनेटली उसका रिप्लाई दूंगा। Thank you guys.